यह जो पीठीका होती है इस पीठीका में एक देखो इससे समय यह जो पीठीका यह पीठीका माता पारवती जी का हस्त कमा इस पीठीका यह भगवान संकर का शिवलिंग हो गया उपर से जो जलाधारी में से एक एक मून पानी नीचे टपकता है वो भगवान संकर की पांच बेटियां जया विशहरा सामली भारी दौतली और और इस पीठीका के सम्मूख में जहां से पानी नीचे गिरता है पानी नीचे दिरता है इसके राइट में श्री गनेश जी लेट में शुरी कार्टिके जी और मद्ध में एक मोटी सी परते हैट संकर के शिवलिंग की जलाधारी में मोटी सी बीच में एक लाइन होती और इस अच्छुक पूलधरी का हुए वो स्थान अशुक सुंदरी का होता है उसको अशुक सुंदरी का इस्थान है जब विशेश बहुत आप TOWट को लग रहा है कि कारे होने वाला नहीं है और विशेश अगर कोई कारे बहुत समय अगर आपके निकल भी गए हो बहुत समय आपका लग गया और वो कारिर नहीं हो रहा है पांच बेल पत्र अशुक सुंदरी वाली जगा पर जब आप चड़ाएंगे तो यह डंडी का जो भाग है यह डंडी का भाग जहां से पानी बहता है जहां से जल बहता है उस इस्थान की और इस डं दंडी का भाग हमने इधर कर दिया तो फड़ा समझ लें अच्छे से जैसे यह जला धारी समझ लो एक बेल पत्र अपन ने रखी डंडी का भाग जहां से जल बहरा है उस ओर है दूसरी बेल पत्र हमने उठाई और दूसरी बेल पत्र की डंडी को मत्य भाग की पत्ती पत् बहन को फिर बीच वाडवी पत्ती इस प्रहा से पंच बल पत्र हमें देवधित महादेव को समर्पित करना चाहिए की पाज़ा का पंच पत्र पर अपनी तीन उंगली है ये भगवान संकर की पाचो पत्र पर इस पर शेकर और एक लोटा ज़पंच अमें शेमान आठ्षर मंत्र ओम नमस्षिवाय या श्रीशिवाय नमस्तुभ्यम कहकर जल चड़ाने की दिशा हमने पहले वियाक लोगों से कहा अगर विशेश कोई कामना से हम जल चड़ाते हैं विशेश कोई मन की बाते और वो नहीं हो रही उसके लिए हम जल चड़ाते हैं तो ध्यान इतर जा रहा है तो आपका बेठना इधर होना चाहिए इधर जल जा रहा है तो आप जैसे बेठ्टे हो वैसा होना चाहिए वहां बेठकर पांच बेलबत रखकर उंगली का सपर्श करकर अंचाक्षर मंत्र या श्रीशिवाय नमस्तुभ्यम भोल कर फिर जल की धार दोनों हाथ से देवादीद्य महादेव को अपने मन की कामना करकर अशुक सुंदरी से अपने दिल की बात करते हुए चड़ाई दो यह ठाई महिना होगा और देवादीद्य महादेव आपका बुकारी सफल करेगा